Hello students, welcome to my new video. आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Swift as a misanthrope. Okay, misanthrope किसको बोलते हैं? हेटर ऑफ मैनकाइंड। जिसको मैनकाइंड से क्या होती है? नफरत, उसको बोलते हैं Misanthrope. Swift कौन है? राइटर है गुलिवर ट्रेवल्स का। ओके, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। अगर आपके सिलेबस में गुलिवर ट्रैवल्स शामिल है तो आपको ये क्वेश्चन आना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे पास ये यहाँ से शुरू हो रहा है। Swift is regarded as the bitterest satirical writer amongst his contemporaries. Gulliver's Travel is a great manifestation of his bitter attitude. Okay, तो Swift को वो कहते हैं कि ये एक बहुत ही बड़े सटायरिकल राइटर हैं, बिटर किस्म के, मतलब इनके मुकाबले में जितने भी और लोग हैं उनके मुताबिक, और मतलब उनके मुकाबले में मतलब ओके, मतलब अगर उनके साथ हम इनका कंपटीशन करें तो एक बहुत ही बिटर किस्म के सटायरिकल राइटर हैं। और जो गुलिवर ट्रेवल्स है, जो कि इनका वर्क है, जो कि इनने लिखा है, ये एक बहुत ही बड़ा उसका क्या कहते हैं सबूत है उसके बिटर एटीट्यूड का। ओके, नेक्स्ट है no doubt most of the critics alleges him for being misanthrope due to his acute disgust for mankind. और बहुत ज़्यादा क्रिटिक्स भी इसके इस बात पर कोसते हैं कि ये बहुत ही बड़ा क्या है, Misanthrope है, और क्योंकि इसने मतलब मैनकाइंड के ख़िलाफ़ लिखा है, ठीक है, उनके ख़िलाफ़ इसने बोला है। But with deep and critical evaluation, sorry evaluation of the book, we can strongly assert that Swift is not a misanthrope at all. Rather, he is a uh, मतलब philanthrope. Philanthrope क्या है? Lover of mankind. Misanthrope क्या है? Hater of mankind. लेकिन वो कह रहे हैं कि मतलब अगर हम इनकी बुक का डीपली मतलब मुताला करें, उसको डीपली स्टडी करें, उसके बारे में अगर हम उसकी क्रिटिकल इवेलुएशन करें तो हमें पता चलेगा कि ये ये कोई स्ट्रॉन्ग किस्म का Misanthrope नहीं, बल्कि ये तो एक फिलेंथ्रोप है, लवर ऑफ मैनकाइंड है ये, ठीक है। Swift wants to reform mankind out of their follies and stupidities. He says that the chief end of all his labor is, uh, sorry, ये लाइन नेक्स्ट में है। जो Swift है वो क्या है, वो मैनकाइंड को मतलब उसकी फुलीज और स्टूपिडिटीज़ के बारे में बताना चाहता था, जिसके बारे में उसने लिखा है। रुके नेक्स्ट पेज पर चल, जिसके बारे में वो कहता है to vex the world rather than divert it. मतलब वो वर्ल्ड को क्या करना चाहता था, वो जोड़ना चाहता था। वो चाहता था कि हर कोई प्यार मोहब्बत से रहे, ठीक है, लड़ाई झगड़ों में वर्ड्स में कुछ भी नहीं है, ठीक है। जहाँ पर वो जब जाता है ब्रॉबडिंगनैग में, सॉरी लगाडू में, तो वहाँ के किंग को वो अपनी मतलब यहाँ के सिविलाइजेशन के बारे में बताता है, अपने रूल्स और लॉज बताता है, तो वो हंसता है, मतलब वहाँ का किंग इस पे हंसता है कि किस तरह के तुम लोग लोग हो। तो वो वहाँ से हमें यही बताना चाहता है कि आप लोग जो हो, आप लोग जुड़ कर रहो, ना कि डाइवर्ट होके एक दूसरे के खिलाफ होके लड़ लड़ के रहो, ठीक है। फिर वो करता है, he declares that I have ever hated all nations, professions and communities and all my love is toward individuals. Okay, तो वो कहता है कि मैं तमाम नेशंस से नफ़रत करता हूँ, प्रोफेशन से नफ़रत करता हूँ, कम्युनिटीज़ से नफ़रत करता हूँ, लेकिन मैं प्यार करता हूँ इंडिविजुअल्स से, मतलब मैं एक एक इंसान से प्यार करता हूँ। मतलब ये सारी चीज़ें प्रोफेशंस, कम्युनिटीज़, नेशंस हमें अलग कर रहे हैं, हमारे दरमियान में प्यार इत्तेफाक नहीं होने दे रहे, इसलिए वो उन सबसे नफ़रत करता है। Though Swift seems to uh, challenge the emotions in mankind, yet it does not mean that he condemns emotions completely. He believes that मतलब अब जो Swift है ना, उसने मतलब चैलेंज किया इमोशंस को मैनकाइंड के, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि उसने डिसअप्रूव किया है मतलब इमोशंस की, उसने कहा है कि कोई वैल्यू ही नहीं है, ऐसा उसने कोई बात नहीं की। और ये बिलीव करता था man is capable of becoming rational if he makes the necessary efforts. तो वो कहता है कि एक जो आदमी है ना, वो मतलब उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि वो अक्लमंद बन सके, वो वो he can become a rational, मतलब वो अक्लमंद बन सकता है, लेकिन बस उसको थोड़ी सी मेहनत करनी चाहिए। और हमारे यहाँ अकल से नहीं हम लोग ज़्यादातर काम ले रहे हैं, ये जो वर्ड्स वगैरह होती हैं इसमें फ़ायदा किसी का भी नहीं होता, लेकिन बस इंसान है ना। Swift was a not uh, sorry Swift was notorious uh, for being a misanthrope and he was subjected to this allegation during his lifetime because the critics identified Gulliver with, uh, with Swift, uh, thus attributed Gulliver's blunders to Swift. Okay, तो यहाँ पर वो क्या कहते हैं, जब Swift ज़िंदा थे तो उनको मतलब काफ़ी उनकी बदनामी हुई इस बात पर कि वो Misanthrope हैं, ठीक है, और उनको मतलब इसके इल्ज़ाम भी लगाया जाता रहा उनकी पूरी लाइफ टाइम में। लेकिन और इसकी वजह ये थी क्योंकि जो क्रिटिक्स थे वो कहते थे जो गुलिवर है ना, वो गुलिवर को वो मिलाते थे Swift से। Swift ने अपना किरदार गुलिवर लिखा है और ये खुद मतलब सारी बुराइयां कर रहा है, थस जिसकी वजह से जो गुलीवर है उसके सारे ब्लंडर्स भी वो क्या कहते हैं, Swift ने किए, ठीक है। और उसको एवं बदनाम करते थे कि ये तो इंसानों से नफ़रत करता है, इसने तो घोड़ों को उसको पसंद कर लिया आपने, इस तरह के इसने लिखा है, मतलब इस तरह की बातें होती थी। Okay, it is an undeniable and indisputable fact that Gulliver's becomes a misanthrope in the last years. और यहाँ पर वो कहते हैं कि मतलब, अ, ये मतलब ये नहीं कहा जा सकता कि ये गलत है, मतलब ये डिनाइडेबल नहीं है और ना ही इंडिस्प्यूटेबल फैक्ट है कि जो गुलिवर है वो लास्ट ईयर्स में Misanthrope बन गया था। बाकियों में तो उसने ह्यूमन काइंड की इतनी बुराइयाँ नहीं की, लेकिन लास्ट ईयर्स में उसने जब हॉर्सेस को पसंद किया तो वहाँ पर लोगों ने उस पर मतलब, अ, क्या करते हैं, तनकीद उठाना शुरू कर दी, he is a misanthrope, he is a misanthrope. The hatred, uh, he develops against the mankind in general, his dispute with the captain and other members of the ship, he disliking, uh, for his own wife and, uh, children are enough evidence to declare him a misanthrope. हम्म, और यहाँ पर वो कहते हैं मतलब लास्ट एज में वो बन गया था, जिसकी वजह से वो कह रहे हैं कि इसने मैनकाइंड के अगेंस्ट लिखा और उनसे नफ़रत ज़ाहिर की। और फिर उसके बाद वो कहता है जब वो शिप में वापस जा रहा था तो उसने कैप्टन से और अदर मेंबर से भी लड़ाई की क्योंकि वो इंसान थे, और फिर उसने डिसलाइक की अपनी ही बीवी और बच्चों को, और ये और जो कि बहुत बड़ा एविडेंस है इसको डिक्लेयर करता है कि ये क्या है, ये है Misanthrope. ओके, नेक्स्ट अगर हम देखें, no doubt Gulliver starts preferring horses to man. हाँ, और इस बात में कोई शक भी नहीं है कि गुलीवर ने हॉर्सेस को मैन पर क्या किया था, प्रीफर किया था। But if we critically evaluate the character of Gulliver in fourth voyage, लेकिन अगर हम क्रिटिकली एवेल्युएट, सॉरी इवेल्युएट करें गुलीवर के करेक्टर को फोर्थ वॉयेज में, तो हम ऑब्जर्व करेंगे कि फोर्थ वॉयेज में गुलीवर्स एक ऐसी कंट्री में गया था जो कि एनिमल्स की थी, जिसको रूल्ड कौन करते थे, एनिमल्स, ठीक है। और वहाँ पर दो कैटेगरीज थी एनिमल्स की जो कि वहाँ पर रह रहे थे। Number one the ugly and repulsive yahoos, और सबसे पहले अगली और रिपल्सिव याहूज थे, और दूसरे कौन से थे न, मतलब, अ, जो कि अच्छा याहूज थे जो कि मतलब वहशी थे और कनिंग, अ, ग्लूटोनियस, मतलब, अ, इंतहा के गंदे, और मतलब, अ, वो इस तरह के थे कि उनसे हम नफ़रत कर सकें ना, मतलब इस किस्म के थे। और कंपेरेटिवली मतलब उसके मुकाबले में एक और, अ, एनिमल्स थे जो कि बेटर थे, नाइस थे, better and nice looking animals जो थे हॉइनहम्स। हॉइनहम्स कौन थे? हॉर्सेस। ओके, हॉइनहम्स हॉइनहम्स पढ़ पढ़ के अभी मैं किसी हॉर्स को भी देखती हूँ ना तो मेरे नाम से मतलब हॉइनहम निकल आता है। तो the most sorry the moment Gulliver enters the country he is confronted with Yahoos लेकिन जब गुलिवर इस कंट्री में गया तो सबसे पहले उसको याहूज मिले, ठीक है? जो कि बहुत ज़्यादा नस्टी थे ऑब्नॉक्शियस ट्रीटमेंट किया उनने मतलब अच्छा इसके साथ बिहेवियर नहीं किया, बर्ताव नहीं किया, और जिसकी वजह से इसने मतलब अपने अंदर उनके लिए डिसलाइकिंग अपने दिल के अंदर पैदा कर ली, ठीक है? Which is later converted into hater hatred owing uh, to their disputing physical appearance and their filthy filthy मसलत uh, मतलब गले सड़े गोश्त की स्मेल को बोलते हैं मतलब उस तरह की जो उनकी स्मेल थी उनकी मिस्टीरियस वेज ऑफ लाइफ थी मतलब कितने गंदे तरह से रहते थे। पहले वो किन से मिला था? याहू से और उनके साथ मतलब उनका बिहेवियर इसके साथ बहुत ज़्यादा बुरा था ठीक है? जिसकी वजह से इसने अपने दिल में उनके लिए नफ़रत पाल मतलब पैदा कर ली थी और उनकी फ़िज़िकल अपीयरेंस गंदी थी, उनसे स्मेल आ रही थी, उनका बिहेवियर बुरा था और उनका रहने का तरीका बुरा था, ठीक है? लेकिन दूसरी ही तरफ अगर हम देखें तो ये जब हॉइनहम से मिला तो उन उसके साथ उनसे जब ये मिला ना तो इसका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा, इसको खुशी हुई उनसे मिलके। ओके नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमारे पास है दे सिक्योर हिम अगेन और हाँ और जो होइनहम्स थे उनने क्या किया उनने uh, मतलब गुलिवर को याहूज से बचाया क्योंकि याहूज उनके मैनर बुरे थे वो तो इसको खाने पे मतलब इसके ऊपर चढ़ रहे थे कि क्या चीज़ है। बिहेव विद और उनसे प्रॉपरली बात की और gracefully and escort him to be to be aboard ठीक है? Escort him to be aboard इसका मीनिंग ही नहीं मुझे पता। सॉरी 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 नहीं। और फिर उनको मतलब प्रोटेक्ट करके अपने उस पर ले गए, जो उनका रहने की जगह थी वहाँ पर। ठीक है? यहाँ पर गुलिवर कहते हैं दी बिहेवियर ऑफ हॉर्सेस यहाँ पर गुलिवर कहते हैं कि behaviour of horses shows him to be animals with an extraordinary power of understanding okay sorry extra बोल रही हूँ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तो जब हॉर्सेस का बिहेवियर गुलीवर ने देखा तो उसने कहा कि ये मतलब वो एनिमल्स हैं जिनके पास कुछ ज़्यादा ही पावर है अंडरस्टैंडिंग की okay naturally this kind of treatment creates a sort of fondness in Gulliver's heart for Houyhnhnms and their way of life. Okay, तो जब उनका इतना अच्छा ट्रीटमेंट गुलिवर ने देखा ना, तो उसने नेचुरली गुलिवर के हार्ट में, मतलब उसके दिल में इनके लिए आ, मतलब आ, थोड़ी मतलब चाहत पैदा कर दी और इनका जो वे ऑफ लाइफ था उसके लिए भी ना, ठीक है। Up to this nothing is objectionable, but his fault begins when Gulliver becomes so enamoured of Houyhnhnms uh, that he starts hating man in general or equating Yahoos with men and being to abhor men. Sorry, begins to abhor men. Okay. यहाँ तक उन उसको वो पसंद आया, इसमें कोई मसला नहीं है। यहाँ तक वो कह रहे हैं बिल्कुल सही है, क्योंकि अगर कोई अच्छा बिहेवियर करता है हमें वो लोग पसंद आ जाते हैं, वाह what a nice person, okay. तो यहाँ पर उसका उसकी कोई गलती नहीं है, यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं है जिसको हम ऑब्जेक्शनेबल करें। लेकिन इसका फॉल्ट वहाँ पर शुरू होता है जब गुलिवर क्या करते हैं, वो होइनहम्स को हद से ज़्यादा आइडलाइज करने लग जाता है और याहूज़ को इंसानों से कंपेयर करके इंसानों से ही नफ़रत करने लग जाता है, हालांकि वो खुद भी इंसान था, ठीक है। और ये इसकी प्रॉब्लम थी और जिसकी वजह से इसने इंसानों के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा नफ़रत पैदा कर ली अपने दिल में। All the subsequent incidents, uh, his hate against, uh, sorry, his hatred against uh, the captain, against his family, etc. reflects his misanthrope. और फिर उसके बाद जो भी इंसिडेंट्स हुए उसके बाद इसने कैप्टन से लड़ाई की, उससे नफ़रत का इजहार किया, अपनी फैमिली से नफ़रत का इजहार किया, और ये सारे क्या करते हैं, इस बात को रिफ्लेक्ट करते हैं कि गुलिवर क्या है, वो है Misanthrope, जिस जिसकी सज़ा Swift ने भुगती बाद में। ओके, नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमारे पास है the blunder which Gulliver commit. हाँ आप सही है। नेक्स्ट है the blunder which Gulliver commits in that he over idolizes horses due to pure intellectual outlook. He blames emotions and अच्छा, यहाँ पर क्या है कि उसने उनको अपना रोल मॉडल बना लिया, किनको, हॉर्सेस को, ठीक है। उन मतलब उनकी मतलब उनका जो प्योर इंटेलेक्चुअल आउटलुक था उसको इसने आइडलाइज किया, उसको अपना रोल मॉडल बना लिया ना, जो कि इसकी मिस्टेक था। और इसने ब्लेम किया इमोशंस और सेंटिमेंट्स को, हमारे इमोशंस और मतलब जो भी सेंटिमेंट्स होते हैं उनको ब्लेम किया कि ये इंसान से अगर ख़त्म हो जाए ना तो वो कभी करप्शन नहीं करेगा। और इन्हीं दो चीज़ों को उसने कहा हर करप्शन जो भी मैन करता है उनके ज़िम्मेदार ये दोनों चीज़ें होती हैं, ठीक है। क्योंकि हम हद से ज़्यादा इमोशंस दिखा देते हैं, हद से ज़्यादा सेंटिमेंट्स शो करा देते हैं और फिर हम बस इस साइड पे चले जाते हैं। सो When he finds Yahoos in a detestable and abhorrent condition on account of their being a slave of emotions, uh, sensuality and sentimentality, he says, अच्छा तो जब उसने याहूज़ को देखा ना कि उनके अंदर बहुत वो गुलाम है अपने इमोशंस के, अपनी सेंसुअलिटी के और अपने सेंटिमेंटलिटी के, जब उसने इन सबको गुलाम ऐसे पाया ना तो उसके बारे में इसने बोला, Yet I confess I never saw any sensitive being so detestable on all accounts, and the more I came near them, the more hateful they grew while I stayed in that country. Okay, तो यहाँ पर वो कहते हैं कि मैंने आज तक कभी इस तरह की मखलूक नहीं देखी जो कि हर जगह पे काबिल नफ़रत हो, क्योंकि उनके अंदर कोई ऐसी चीज़ ही नहीं इसको लगी जिसकी वजह से ये कह के हाँ यहाँ पर ये सही है, ठीक है। तो उसको हर जगह पर वो काबिल नफ़रत लगे और वो कह रहे हैं कि मैं जितना इनके करीब गया उतनी ज़्यादा मुझे इनसे नफ़रत हुई जब तक मैं उस कंट्री में रहा। ठीक है, नेक्स्ट है ऑन the other hand, दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो होहेनहाइम्स थे उनके पास ऐसी कोई भी चीज़ नहीं थी, वो करप्शन नहीं करते थे जो कि याहूज़ करते थे। और होहेनहाइम्स क्या थे, उनके पास कोई इमोशंस नहीं थे। यार इमोशनलेस मतलब क्या, इमोशंस ही नहीं है, वो उनकी क्या ज़िंदगी है। ओके, तो यहाँ पर ये ये वाली बात इनकी अच्छी नहीं थी, अगर इमोशंस भी होते तो क्या ही बात होती। He discovers that Hohenheims are free from lust and greed. तो वो कहते हैं कि ये फ्री थे लस्ट और ग्रीड से, लालच और सारी ऐसी चीज़ों से। नेचुरली रुके, Naturally, Gulliver uh, relates man's corruption with emotions and passions and sentimentality, uh, sorry, sentimentality. As a remedy, he starts hating emotions, passion, and he falls a vi- uh, victim of pure intellect. He says, uh, रुके। अच्छा, गुलिवर जो था अब उसने रिलेट किया इस चीज़ को कि मैंस करप्शन का रीज़न उसके इमोशंस, उसके पैशन और उसकी सेंटिमेंटलिटी होती है, जिसकी वजह से उसने एक अ, मतलब एक रेमेडी के तौर पर उसने किया कि उसने अपने ना मतलब हेटिंग करना शुरू कर दिया अपने इमोशंस को, वो इमोशंस उसने अपने मारना शुरू कर दिए, ख़त्म कर दिए। ओके, फिर उसने अपने पैशंस को रोका, मतलब जो था ना उन सारी चीज़ों के ख़िलाफ़ हो गया और वो मतलब इस विक्टिम में, प्योर इंटेलेक्ट के विक्टिम में मतलब चला गया। और उसने कहा, Here was neither physician to destroy my body, nor liar to ruin my fortune. Here we uh, uh, sorry, here were no gibbers, backbiters, bawds, um, avaricious, murderers or poxes.
Okay तो जब उसने ऐसा करना शुरू कर दिया, क्योंकि उसने इमोशंस, पैशन, इन सारी चीज़ों को छोड़ दिया, तो उसने कहा यहाँ पर अब कोई फिजिशियन नहीं है जो कि मेरी बॉडी को डिस्ट्रॉय करेगा। मेनली बहुत ज़्यादा फिजिशियन अब ऐसा ही कर रहे हैं। फिर उसके बाद कोई ऐसा लॉयर नहीं है जो कि मेरी सारी कमाई हुई मतलब दौलत को ले जाएगा, क्योंकि लॉयर्स भी बहुत ज़्यादा पैसा लेते हैं, इंसान को खा ही जाते हैं और लोगों के मतलब सब कुछ जायदाद सब कुछ चला जाता है सिर्फ एक केस के पीछे, और वो केस कौन कर रहा होता है? लॉयर। ओके, तो ना कोई गिवर्स हैं, ना कोई बैक बाइटर्स हैं। बैक बाइटर्स यार कभी अपने बहन भाई बन जाते हैं, ना कोई कातिल, ना कोई पॉक्सेस, कोई ऐसी चीज़ नहीं है वहाँ पर। ओके, अभी नेक्स्ट चलते हैं। So he idolizes Houyhnhnms due to their pure intellect and somehow established a subject ideal before him that the only remedy for going away with man's corruption and pollution is to get rid of all all kinds of emotions. Okay, तो अब वो मतलब होइनहम्स से वो वैसे इंस्पायर हुआ था और उनकी प्योर प्योर इंटेलेक्ट से, जिसकी वजह से उसने ये कहा कि जो अगर हम ये चाहते हैं ना कि सारी करप्शन और पोल्यूशन हमारे दरमियान से निकल जाए तो हम अपने इमोशंस को मार दें, तो मतलब फिर ये सारी चीज़ें हमसे चली जाएंगी, मतलब दूर हो जाएंगी। ठीक है, फिर उसके बाद होइनहम्स, रुके, हाँ, गुलिवर्स ने क्या किया, होइनहम्स के वे ऑफ लाइफ को अडॉप्ट किया और कम्प्लीटली रिजेक्ट हो गया याहूज से, मतलब उनके रास्ते से। गुलिवर क्या था, वो होइनहम्स के लैंड में रहना चाहता था, but when they makes a law, और फिर उनने अपना एक कानून बनाया कि वो याहूज को अपने मुल्क से निकाल देंगे ना, तो तब गुलिवर को भी वो याहूज से दिखने जैसा था, जिसकी वजह से गुलिवर को भी निकाल दिया गया और उसको मजबूरी में वहाँ से उनकी कंट्री से जाना पड़ा। It is but natural for him to hate Yahoos, ये उसके लिए अब कुदरती हो गया था क्योंकि वो मतलब नेचुरली हो गया था कि उनसे हेट नफ़रत करता था। बट uh, ये गलत है कि uh, एक आदमी से नफ़रत की जाए, equating him with Yahoos and it is और मतलब एक आदमी से इसलिए नफ़रत की जाए कि वो याहूज़ जैसा है, तो ये गलत है, ठीक है। और ये एक इनअप्रोप्रिएट सेट है, set up the ideal perfect man on the basis of, हाँ, और ये भी वो कह रहे हैं ये भी गलत है। दूसरी बात ये कि ये गलत है कि अगर हम होइनहम्स के बेस पर एक परफेक्ट मैन को देखें और आइडलाइज करें और pure intellect, because neither the Houyhnhnms nor the Yahoos is a man. और वो कह रहे हैं प्योर इंटेलेक्ट अगर हम होइनहम्स से मतलब uh, करें तो ना तो होइनहम्स इंसान थे और ना ही याहूज मतलब मैन थे, ये कोई इंसान नहीं थे, ठीक है। Instead man is combination of both intellect and emotions. Yeah this line is good ever. तो वो कह रहे हैं कि जो इंसान है वो है कॉम्बिनेशन है दोनों का, मतलब उसके अंदर अकल भी है, उसके अंदर इमोशंस भी है। और होहेनहाइम्स अकल वाले थे और याहूज क्या थे, इमोशंस वाले थे, ठीक है। The best code of conduct is golden mean which is balance. हाँ, और जो मतलब इन सारी चीज़ों से बचने का सिर्फ एक ही कोड है, वो ये कि मतलब गोल्डन जो है कोड वो ये है कि बैलेंस करो, इंटेलेक्ट में भी इमोशंस में भी। कभी हद से ज़्यादा इमोशनल ना हो जाओ, कभी हद से ज़्यादा इंटेलेक्चुअल नहीं हो जाओ। ओके, तो ऐसे ही वाला पैराग्राफ भी, इसमें भी सारी यही बातें हैं। लास्ट पैराग्राफ पर चलते हैं, ये मैं नहीं कर रही, अगर आपने ये पढ़ना है तो इसका ऐसे स्क्रीनशॉट ले लें। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है that is the reason we don't identify Gulliver with Swift. और यही रीज़न है जिसकी वजह से हम गुलिवर को Swift से नहीं मिला सकते। इंस्पायर्ड गुलिवर्स मिसएंथ्रोपी, मतलब गुलिवर्स ने मिसएंथ्रोपी भी शो कराई फिर भी, ठीक है। We call Swift a great philanthropist, हम उसको एक ग्रेट फिलेंथ्रोपिस्ट भी कह सकते हैं एज ही हिमसेल्फ सेज। और जैसे कि उसने खुद कहा, I write for the noblest end to inform and instruct mankind. और वो ये कह रहा है कि मैं एक नोबलेस्ट एंड के लिए लिखता हूँ ताकि मैं इंसानों मतलब इन जो मैनकाइंड है उसको इन्फॉर्म कर सकूँ, उसको इंस्ट्रक्ट कर सकूँ कि वो क्या गलत कर रहे हैं और क्या नहीं। तो होप सो आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट करें, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, अगर नहीं आई तो डिसलाइक प्लीज़ मत कीजिएगा, सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।